दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है prajapati news में। अगर आप छुट्टियों में विदेश घूमना चाहते हैं और ज़्यादा खर्च के वजह से नहीं जा पा रहे हैं या आपका बजट जाने की इजाज़त नहीं दे रहा है, तो अब आपके लिए एक खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है। Vietnam में आपको भारतीय एक रुपये के बदले आपको मिल रहे हैं तीन सौ पचपन डोंग। जी हाँ दोस्तों, भारतीय एक रुपये Vietnam के तीन सौ पचपन डोंग के बराबर है। दोस्तों आपको ये बात सुनकर हैरानी हो रही होगी, तो आप हैरान ना हो क्योंकि ये बात सौ फीसदी सच है। भारतीय रुपए के बदले ज़्यादा रुपए देने वाले की लिस्ट में एक Vietnam ही नहीं बल्कि करीब दर्जन भर देश हैं जहां भारतीय रुपए के मुकाबले यहां की करेंसी सस्ती है और आप उस देश में जाके बहुत ही आसानी से घूम सकते हैं, वो भी बिल्कुल कम से कम पैसे में। सस्ती करेंसी वाले ये देश कोई गरीब देश नहीं है, इसलिए इस लिस्ट में ब्रिटेन और अमेरिका भी शामिल है। चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए दस ऐसे देश के बारे में बताते हैं जहां पर आप बहुत ही आसानी से घूम सकते हैं, वो भी बिल्कुल कम से कम बजट में। दोस्तों अब आपका भी सपना पूरा होगा विदेश घूमने का। आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है।
वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल का आइकॉन दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो को शेयर भी कर दें।
नंबर एक, Vietnam. Vietnam एक खूबसूरत देश है। यहाँ भारतीय रुपए की हैसियत भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ एक रुपए की कीमत तीन सौ पचपन वियतनामी डोंग है। Vietnam अपने स्ट्रीट फूड के लिए जाना जाता है। अगर आप बॉडी मसाज के शौकीन हैं तो आप Vietnam ज़रूर जाएं। Vietnam में बॉडी मसाज कम से कम दो लाख वियतनामी डोंग में होता है, जिसकी कीमत इंडिया में पच्चीस सौ रुपये है। नंबर दो, इंडोनेशिया। भारत का एक रुपये इंडोनेशिया की करेंसी दो सौ सात रुपये के बराबर है। इंडोनेशिया को द्वीपों का समूह कहा जाता है। इंडोनेशिया में आपको कई प्राचीन भारतीय देवी देवताओं के मंदिर भी मिलेंगे। आप कुछ हज़ार रुपए में इंडोनेशिया की यात्रा कर सकते हैं। कम से कम बजट में इंडोनेशिया आप घूम सकते हैं। नंबर तीन, पराग्वे। यहाँ एक रुपये के बदले आपको पराग्वे की करेंसी नब्बे गौरानी मिलेगा। यदि कुछ एडवेंचर करना चाहते हैं तो आप पराग्वे ज़रूर पहुँचिए। यहाँ पर आपको दुनिया के बड़े-बड़े एडवेंचरस शो देखने को मिलेंगे और आप खुद उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नंबर चार, कंबोडिया। कंबोडिया में एक रुपये के बदले आपको पैंसठ रियाल मिलता है। आपको बता दें, कंबोडिया अपनी हरियाली के लिए जाना जाता है। यहाँ पुरानी सभ्यताओं की महक महसूस कर सकते हैं।
कंबोडिया भी आप कम से कम बजट में घूम सकते हैं। नंबर चार, मंगोलिया। मंगोलिया में भी भारतीय करेंसी रुपए की सेहत अच्छी है। यहाँ आपको एक रुपए के बदले चालीस मंगोलियाई टुंगरिक मिलेगा। खनाबदोशी क्या होती है इसे तो आप मंगोलिया में ही महसूस कर सकते हैं। मंगोलिया की वातावरण आपके मन को मोह लेगा और आपको वापस इंडिया नहीं आने देगा। नंबर छः, कोस्टा रिका। कोस्टा रिका मध्य अमेरिकी में है। यहाँ दस रुपये कोस्टारिक कलोन एक रुपये का काम करेगा। कोस्टा रिका अपनी जैव विविधता के लिए जाना जाता है। प्राचीन समुद्र तटों और रंगीन पानी को देखना हो तो कोस्टा रिका की तरफ रुख कर सकते हैं। शायद आपको नहीं मालूम होगा, जुरासिक पार्क फिल्म की शूटिंग भी यहीं हुई थी। जिनका चाहत हो मध्य अमेरिकी घूमने का, वो लोग कोस्टारिका जा सकते हैं। नंबर सात, हंगरी। हंगरी में आपको एक रुपये में वहाँ की करेंसी फोरेटे के मुताबिक पाँच रुपये का सामान मिलेगा। मतलब कि भारत का एक रुपये हंगरी का पाँच रुपये के बराबर है। हंगरी मध्य यूरोप का एक लैंडलॉर्ड देश है। लोगों को लगता है कि यूरोप जाना महंगा है, लेकिन आप हंगरी के बारे में सोच सकते हैं क्योंकि हंगरी भी मध्य यूरोप में ही पड़ता है। नंबर आठ, आइसलैंड। यहाँ भी भारतीय करेंसी रुपया क्रोना पर भारी है। आइसलैंड में आपको एक रुपये के बदले दो क्रोना मिलेगा, मतलब कि भारत का एक रुपये आइसलैंड का दो क्रोना। यह देश तड़पाने वाली सर्दियों के लिए जाना जाता है, लेकिन गर्मी में तो आप यहाँ जमकर एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप बर्फ़बारी देखना चाहते हैं तो आप सभी लोग आइसलैंड ज़रूर जाएं। नंबर नौ, श्रीलंका। श्रीलंका भारत के लिए कोई अनजान देश नहीं है। दोनों देश के बीच सांस्कृतिक संबंध रहे हैं। यहाँ भी आपको एक रुपये के बदले तीन श्रीलंकाई रुपया मिलेगा, मतलब कि भारत का एक रुपये श्रीलंका में तीन रुपये श्रीलंकाई रुपया। खूबसूरत समुंदर, जंगल, पहाड़ और चाय बागान को देखना है तो आप सभी लोग श्रीलंका जरूर जाएं। नंबर दस और ये लास्ट है पाकिस्तान। भारत का एक रुपये के बदले आपको पाकिस्तान में दो पाकिस्तानी रुपया मिलेगा और पाकिस्तान तो पड़ोसी देश भी है। जैसा कि आपको पता है, पहले पाकिस्तान और इंडिया दोनों एक ही में था। आज़ादी के बाद इसे बांट दिया गया। आपको पाकिस्तान और भारत में काफ़ी अलग देखने को मिलेगा। अगर आप अलग देखना चाहते हैं तो पाकिस्तान ज़रूर जाएं। तो दोस्तों ये सब देश है जहां पर आप बहुत आसानी से जा सकते हैं, वो भी कम से कम बजट में। दोस्तों आप कौन सा देश जाना पसंद करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो को एक लाइक कर दें जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े और हर एक ग्रुप में शेयर कर दें ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।
दोस्तों आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही हैं, देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें। दोनों वीडियो काफ़ी अच्छी हैं।